मोबाइल का इस्तेमाल अब आपकी जेब पर थोड़ा और भारी पड़ने वाला है। दरअसल टेलीकॉम कंपनियों ने यह फैसला किया है कि वो अपने टैरिफ को बढ़ाएंगे। भारतीय Airtel ने मोबाइल टैरिफ में 10 से 20 परसेंट की बढ़ोतरी का फैसला किया है, तो वहीं Reliance Jio ने 12 से 25 परसेंट की बढ़ोतरी टैरिफ में करने का फैसला किया है। ये जो टैरिफ में बढ़ोतरी है वो पोस्टपेड और प्रीपेड दोनों में होगी और जो नई कीमतें हैं वो 3 जुलाई 2024 से लागू होंगी, यानी आज से 4-5 दिन बाद ये नई टैरिफ जो है वो लागू हो जाएगी। आरआईएल और Airtel के शेयरों में आज इस टैरिफ बढ़ोतरी को लेकर इंट्राडे में एक नया लाइफ हाई देखने को मिला, यानी शेयर जो है वो नए रिकॉर्ड स्तरों पर पहुंच गए। अब इसके पीछे जो रीजंस दिए हैं कंपनियों ने वो ये दिया है, Airtel का ये कहना है कि अच्छे business मॉडल के लिए, हेल्दी फाइनेंशियल्स के लिए ये ज़रूरी है कि जो आरपूज हैं, यानी जो एवरेज रेवेन्यू पर यूज़र है, वो अच्छा होना चाहिए, वो बढ़ना चाहिए और इसकी वजह से वो टैरिफ बढ़ाना चाहते हैं। दूसरा, जो हम एक्सपर्ट्स को सुन रहे हैं, जो एक्सपर्ट्स से हम बात कर रहे हैं या फिर जो ब्रोकर्स की रिपोर्ट्स आ रही हैं, उनमें ये कहा जा रहा है कि जो 5G नेटवर्क में निवेश किया गया है, अब उनको मोनेटाइज करने के लिए जो Airtel कंपनी, जो जितनी भी नेटवर्क कंपनियां हैं, जितनी भी टेलीकॉम कंपनियां हैं, उन्होंने जो निवेश किया है वो उसको मोनेटाइज करने के लिए ज़रूरी है कि वो टैरिफ को बढ़ाएं। इसके अलावा जो लास्ट चीज़ ये है कि टैरिफ हाइक हाइक पर जो एनालिस्ट हैं या फिर जो ब्रोकर्स हैं वो काफ़ी पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं। उनको ऐसा लग रहा है कि इसका पॉजिटिव इंपैक्ट सेक्टर पर और इन कंपनियों पर पड़ेगा। लेकिन अब एक चीज़ ये देखनी ज़रूरी है कि आपकी जेब पर कितना असर पड़ने वाला है, आपके लिए टैरिफ कितना बढ़ जाएंगे। तो सबसे पहले प्रीपेड के हम प्लान्स देख लेते हैं कि प्रीपेड के प्लान में हमने Jio और Airtel, जो दो मेजर टेलीकॉम कंपनियां हैं, जो दो मेजर प्लेयर्स हैं, उनके टैरिफ प्लान्स को कंपेयर किया है। जो पहले का टैरिफ था वो भी हमने यहाँ रखा है और जो नया टैरिफ है वो भी हमने इस पर दिया है। तो 28 दिन के प्लान में अगर आप Jio और Airtel को देखेंगे तो दो सौ उनतालीस रुपये का टैरिफ दो सौ निन्यानवे का हो गया और दो सौ निन्यानवे का टैरिफ तीन सौ उनचास का हो गया। जो बेनिफिट्स थे वो आ, सेम रहे हैं, लेकिन जो टैरिफ है उसमें थोड़ी बढ़ोतरी देखने को मिली है। छप्पन दिन के टैरिफ में भी अगर आप देखें तो पाँच सौ तैंतीस का प्लान अब छह सौ उनतीस में आपको देना पड़ेगा, पाँच सौ उनचास के प्लान के लिए आपको छह सौ उनचास रुपए देने पड़ेंगे। थोड़े और ज़्यादा दिनों के प्लान को देखते हैं, चौरासी दिन के प्लान के लिए आपको सात सौ उन्नीस की जगह अब आठ सौ उनसठ रुपये देने पड़ेंगे और आठ सौ उनतालीस की जगह आपको नौ सौ उन्यासी रुपये देने पड़ेंगे। Jio का जो ईयरली प्लान है, जो तीन सौ पैंसठ दिनों का प्लान है, उसके लिए पहले आपको तीन हज़ार देने पड़ते थे, Airtel के लिए भी आपको तीन हज़ार देने पड़ते थे। अब इन दोनों प्लान्स के लिए आपको छत्तीस सौ रुपये देने पड़ेंगे और जो वैलिडिटी है वो सेम रहेगी, जो बेनिफिट्स है वो सारे सेम रहेंगे। ये तो प्रीपेड की बात थी, लेकिन ये समझना भी जरूरी है कि पोस्टपेड में क्या चेंजेस होने वाले हैं। तो पोस्टपेड के हमने दो पॉपुलर प्लान्स लिए। Jio में अगर आप देखिए तो दो सौ निन्यानवे रुपये का जो टैरिफ था उसकी जगह आपको तीन सौ उनचास रुपये देने पड़ेंगे और उसमें जो आपको डेटा मिलता है वो तीस जीबी पर मंथ का मिलता है, बाकी बेनिफिट सेम रहेंगे। Airtel में तीन सौ निन्यानवे की जगह अब आपको चार सौ उनचास देने पड़ेंगे, चालीस जीबी का डेटा यहाँ मिलता है आपको। Jio में जो तीन सौ निन्यानवे का प्लान था उसकी जगह आपको चार सौ उनचास रुपये देने पड़ेंगे और पचहत्तर जीबी का डेटा आपको यहाँ मिलता है। सेम प्लान के लिए चार सौ निन्यानवे Airtel में आपको देने पड़ते थे, अब आपको पाँच सौ उनचास रुपये देने पड़ेंगे। इसके साथ साथ इन्होंने कुछ ओटीपी, ओटीटी बेनिफिट्स भी दिए हैं जो इनके प्लान में, जो पोस्टपेड प्लान है उनके अंदर वो शामिल हैं। तो ये टैरिफ की बढ़ोतरी है जो आपको अब तीन जुलाई के बाद नए टैरिफ पे करने पड़ेंगे, यानी आपकी जेब पर थोड़ा और असर पड़ने वाला है, थोड़ा ज़्यादा आपको और पैसा पे करना पड़ेगा अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन में ये पैक्स डलवाना चाहते हैं और डेटा और मोबाइल के सर्विसेज को यूज़ करना चाहते हैं।